तो बहुत इंपॉर्टेंट खबर है और कह क्या रहा है, cabinet approves universal service obligation fund scheme for providing 4G services in 44 aspirational districts. देखिए बहुत सारे कीवर्ड्स हैं, एक तो कीवर्ड आपको ये मिल गया universal service obligation fund scheme, दूसरा कीवर्ड एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट हो गया यानी आकांक्षी जिले। तो सबसे पहले शुरुआत कर देते हैं कि एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स या आकांक्षी जिले क्या होते हैं। तो अगर हम एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो आकांक्षी जिलों का मतलब क्या होता है कि अगर हम इनको सामान्य शब्दों में समझें तो नीति आयोग ने भारत में 112 ऐसे जिलों को नोटिफाई किया है या अधिसूचित किया है जो बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए हैं। यानी पिछड़े हुए नहीं बोला है क्योंकि पिछड़े हुए अगर आप किसी डिस्ट्रिक्ट को या जिले को बोलोगे तो वहाँ के नागरिकों को अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए उन्हीं पिछड़े हुए जिलों को बोल दिया है आकांक्षी जिले या एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट। अब ये किस चीज़ में पिछड़े हैं? ये कई चीज़ों में पिछड़े हैं, जैसे बिजली नहीं मिल रही है, अच्छा पानी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, एजुकेशन अच्छी नहीं है, हेल्थ सर्विसेज अच्छी नहीं है। तो कुल मिलाकर भारत के जो सबसे पिछड़े हुए जिले हैं जहां पर डेवलपमेंट की पर्याप्त संभावनाएं हैं, नीति आयोग ने उन 112 जिलों की डिस्ट्रिक्ट की पहचान की है और उन्हीं को बताया है आकांक्षी जिले या एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट। तो पहली चीज क्या हमको समझ में आया? पहली चीज हमको ये समझ में आ गया कि एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट क्या है। अब हम समझेंगे कि UNIVERSAL SERVICE OBLIGATION FUND क्या है। अब हम क्या समझेंगे? हम समझेंगे कि UNIVERSAL SERVICE OBLIGATION FUND ये सरकार के द्वारा कब शुरू किया गया, साथ ही साथ ये है क्या। तो सबसे पहली चीज ये है कि 2002 में मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन या संचार मंत्रालय ने एक प्रकार के फंड की शुरुआत की, इसको बोलते हैं UNIVERSAL SERVICE OBLIGATION FUND। अब ये था क्या? इस फंड का मुख्य काम यह था कि जो भी भारत के रूरल एरियाज हैं या रिमोट एरियाज हैं, मतलब भारत के जो भी ग्रामीण क्षेत्र हैं या पिछड़े हुए क्षेत्र हैं, वहां पर इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का प्रसार करना। मतलब ये हुआ सामान्य शब्दों में कि भारत के जो गांव वाले क्षेत्र हैं या ग्रामीण क्षेत्र हैं या जो बहुत ज़्यादा पिछड़े क्षेत्र हैं, वहां पर मोबाइल सर्विसेज का और, और प्रकार की जो ब्रॉडबैंड या इंटरनेट सर्विसेज होती हैं उनको प्रोवाइड कराना, इसीलिए बेसिकली ये शुरुआत की गई थी, पहली चीज़। दूसरी चीज़ क्या है कि इसमें किस पर फोकस किया जाता है? इसमें बेसिकली फोकस किया जाता है कि जो ग्रामीण क्षेत्र हैं या जो पिछड़े हुए क्षेत्र हैं वहाँ फोर जी इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रदान की जाए।
फोर जी इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रदान की जाए। तो बेसिकली इस फंड का काम क्या है कि इसके माध्यम से जो भारत के रूरल एरियाज हैं या रिमोट एरियाज हैं वहाँ पर क्या प्रोवाइड किया जाए, वहाँ पर आप देखो कि फोर जी के माध्यम से इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रदान की जाए। सबसे इंपॉर्टेंट दूसरी बात क्या है कि ये एक प्रकार का ऐसा फंड है जो नॉन लैप्सेबल है। नॉन लैप्सेबल का मतलब क्या हुआ कि मान लो कि एक वर्ष के लिए जो भी पैसा निर्धारित किया गया कि ये पैसा इस वर्ष में खर्च किया जाएगा और हो सकता है कि पैसा बच जाए, तो ऐसा नहीं है कि वो धन व्यपगत हो जाएगा, लैप्स कर जाएगा। जो धन बचा हुआ है वो अगले साल वाले धन में ऐड करके फिर से खर्चा किया जाएगा। तो मतलब ये हुआ कि मान लो कि कोई 2021 चल रहा है और 21 के लिए पैसा निर्धारित किया गया सौ रुपये और सौ रुपये में मात्र अस्सी रुपये खर्च हुआ और बीस रुपये बच गया, तो ऐसा नहीं है कि बीस रुपये समाप्त हो जाएगा यहीं पर। जब अगले वर्ष का हम सौ रुपये फिर से निर्धारित करेंगे तो बीस रुपये इसमें ऐड हो जाएगा और 2022 में हम एक सौ बीस रुपये खर्चा करेंगे गांव में, पिछड़े क्षेत्रों में जो आपका फोर जी इंटरनेट है उसको प्रोवाइड करने में या इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी सर्विसेज को प्रोवाइड करने में। क्या इसको कोई स्टैचुरी स्टेटस प्राप्त है? क्या इसको कोई कानून के द्वारा मान्यता प्रदान की गई है? बिल्कुल। इसको एक वैधानिक सपोर्ट प्रदान करने के लिए सरकार इसको एक कानून के अंतर्गत लेकर आई। आप सबको पता है कि भारत में कानून है telegraph amendment, telegraph amendment act 2003 के माध्यम से इसको यानी USOF को एक प्रकार का स्टैचुरी स्टेटस प्रदान किया गया है। अब बात आती है कि इसका कुछ क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। बहुत ऑब्जेक्टिव्स हैं। देखिए, सबसे पहला उद्देश्य यह है कि इसका अगर हम इकोनॉमिक पहलू देखें, आर्थिक पहलू देखें, तो अगर आप गांव में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सर्विसेज प्रोवाइड करोगे, फोर जी इंटरनेट प्रोवाइड करोगे, तो वहाँ के लोगों का इकोनॉमिक आप देखोगे अपग्रेडेशन होगा। क्यों? क्योंकि इंटरनेट के माध्यम से बहुत सारे काम होते हैं। कुछ लोग साइबर कैफे खोलेंगे, कुछ लोग सरकार की जो स्कीम्स होती हैं उनका लाभ उठा पाएंगे, तो उनकी आर्थिक स्थिति सुधरेगी। साथ ही साथ अगर हम इसकी सोशल स्टेटस पर बात करें तो इसके माध्यम से जो उस पिछड़े क्षेत्र में या ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं जो बहुत ज़्यादा पिछड़ चुके हैं, तो इसके माध्यम से उनकी स्थिति में सुधार होगा, तो एक प्रकार का सोशल आप देखोगे कि सामाजिक उत्थान भी होगा। अगर हम पॉलिटिकल राइट्स की बात करें तो अगर हम फोर जी पहुंचा देते हैं ग्रामीण में या पिछड़े क्षेत्रों में, तो उनको सरकार की स्कीम्स की जानकारी होगी, सरकार के जो क्रियाकलाप हैं उसकी जानकारी होगी, तरह-तरह के जो देश में विवाद होते हैं उनकी जानकारी होगी नेट के माध्यम से, सोशल मीडिया साइट्स के माध्यम से।
तो वो राजनीतिक चुनाव में बेहतर डिसीजन ले पाएंगे, किस पार्टी को वोट देना है, किस पार्टी को वोट नहीं देना है, वो अपने विवेक से फैसला करेंगे और उसके माध्यम से वो अपना निर्णय कर सकते हैं। साथ ही साथ इसका क्या कोई कॉन्स्टिट्यूशनल पहलू है? तो बिल्कुल हमारे संविधान की जो मूल भावना है वो यही है कि संसाधनों का आवंटन या रिसोर्सेस का जो डिस्ट्रीब्यूशन हो वो सब तक हो, यानी एक समान रूप से हो। तो अगर हम इंटरनेट सिर्फ शहरी क्षेत्रों तक सीमित रखेंगे या कुछ निश्चित क्षेत्रों तक सीमित रखेंगे तो वो सही नहीं होगा। तो इसके माध्यम से हम क्या करेंगे, इसके माध्यम से बेसिकली हम गांव तक इंटरनेट पहुंचाएंगे, जिसके माध्यम से जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की मूल भावना है कि समान रूप से संसाधनों का वितरण किया जाए, रिसोर्सेस का जो एलोकेशन है वो इक्वल बेसिस पर किया जाए, उस भावना की भी पूर्ति होगी।